नमस्कार फ्रेंड, मैं ऋतिक और ज्ञान के ख़जाना चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसा सरल टिप्स बताने वाला हूँ जो दांत के पीलापन को आसानी से दूर करता है और दांत के काले धब्बों को भी दूर करता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू, गुटखा इस सब का सेवन करते हैं। उनके दांत में एक पीलापन परत चढ़ जाती है या काला काला धब्बा हो जाता है। तो आइए जानते हैं कैसे दो से तीन मिनट के रोज़ के ब्रश से इसको दूर किया जा सकता है और वाइट चमकीला दांत बनाया जा सकता है, वो भी एकदम आसानी से और घरेलू नुस्खे से। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हमें बेकिंग सोडा लेना है। बेकिंग सोडा यानी कि खाने का सोडा होता है, जो कि आपको आसानी से किसी भी जनरल स्टोर से प्राप्त हो जाएगा। उस सोडे को एक तिहाई चम्मच पे लेना है, यानी कि एक चम्मच का तीसरा भाग ही सोडा को यूज करना है, यानी कि आधा से भी थोड़ा कम। मैं एक दिन का पेस्ट बता रहा हूँ आपको। तो आधे चम्मच से थोड़ा कम सोडा लेना है, उसको किसी छोटे बर्तन में रखना है और उसमें लेमन का यूज करेंगे, यानी नींबू का दो बूंद रस चाहिए हमें। तो उसमें दो बूंद नींबू का रस डालेंगे और दो से तीन बूंद उसमें पानी का यूज करेंगे और थोड़ा सा आधा चुटकी नमक का भी यूज हम कर सकते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, क्योंकि ज़्यादा यूज मत कीजिएगा आप, मैं जितना बता रहा हूँ उतना ही यूज करिएगा। आधा चम्मच से कम सोडा यूज करना है, दो बूंद नींबू का रस डालना है और दो से तीन बूंद पानी डालना है और थोड़ा आधा चुटकी उसमें नमक डालना है। उसको अच्छी तरह मिक्स करना है और मिक्स किस चीज़ से करना है, जो आपके डेली का ब्रश है उससे आपको उसको मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद उसको जिस तरीके से आप डेली अपने दांत को धोते हैं यानी ब्रश करते हैं, उसी तरीके से आपको हल्के हाथों से अपने दांत को मतलब दांत को ब्रश करना है। दो से तीन मिनट डेली आपको ब्रश करना है। पहले दिन से आपको फ़र्क पता चलने लगेगा दोस्तों। और इसको आप कंटिन्यू एक हफ्ता यूज करिए, आपके दांतों का पीलापन ख़त्म हो जाएगा, आपके कालो दांतों में जो काले धब्बे हैं वो भी ख़त्म हो जाएगा। आप इसको कंटिन्यू यूज करके यूज करके देख सकते हैं। जिन लोगों को खट्टे से प्रॉब्लम है तो वो नींबू का रस नहीं भी डाल सकते हैं, तो उसके लिए मैं दूसरा उपाय बता देता हूँ। जो आप डेली का टूथपेस्ट यूज करते हैं, कोई भी जो भी एनी वन टूथपेस्ट आप यूज करते हैं, उस टूथपेस्ट को में क्या करना है, उसको भी एक छोटे से बर्तन में डालना है, थोड़ा सा एक दिन का पेस्ट के हिसाब से जितना आप यूज कर पाएँ, और उसमें खाने का सोडा थोड़ा मिक्स करना है, वही आधा चम्मच से थोड़ा कम, और उसको बढ़िया से मिलाना है। और मिलाने के बाद फिर उसको आपको उससे ब्रश करना है। इससे भी आप आसानी से ये काले धब्बे और पीलापन को दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक या सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद फ्रेंड्स।